Hello friends, welcome back to my channel और गुड मॉर्निंग। तो आज मैं यहाँ पे Unboxsing करने वाली हूँ योगा सॉक्स की। वैसे इसकी Unboxsing वीडियो एक और जा चुकी है, लेकिन वहाँ पे मैंने जिस तरीके से वीडियो दिखाई थी उससे बिल्कुल अलग आज की वीडियो आप देखोगे। तो यहाँ पे ये है Gym के लिए सॉक्स। ये स्पेशली Gym और Yoga और अदर एक्सरसाइज करने के लिए ये सॉक्स आप यूज़ कर सकते हैं। एंकल लेंथ तक इसकी जो सॉक्स की लंबाई है वो आती है। आपको डॉट डॉट्स इस तरह से पैर के तलवों में, साथ ही उंगलियों के जो तलवे होते हैं ना, नीचे वाला पार्ट्स होता है, वहाँ पे डॉट डॉट्स दिए हुए हैं, ताकि आप जब ज़मीन पे खड़ा होके कोई सा भी एक्सरसाइज करो ना, तो वहाँ पे ग्रिप अच्छी बने रहे और आप स्लिप ना करें, आप गिरे नहीं। तो आपके लिए ये सॉक्स है जो लोग Gym वगैरह जाते हैं। वैसे तो मैं Gym वगैरह का कोई भी काम नहीं करती हूँ और नहीं मैं एक भी योगा करती हूँ, लेकिन मैंने स्पेशली बस आप लोगों के लिए कि आपको ऐसी वीडियो चाहिए थी, आपने कमेंट भी किया था कि मैम आप फाइव फिंगर्स यानी पांच उंगलियों के सॉक्स की वीडियो लेकर आइए। तो मैंने meesho पे और अमेज़ोन पे सर्च किया था। अमेज़ोन पे तो मुझे नहीं मिला, लेकिन मुझे meesho पे मिल गया। उस वक्त ये काफ़ी ज़्यादा तीन सौ के लगभग का वो दिखा रहा था, उस वक्त मैं नहीं ली, लेकिन जब इसका प्राइस अभी कम हुआ तो उसके बाद में इसको ऑर्डर कर ली और ये मुझे दो सौ के अंदर में ही मुझे पड़ा है। तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा और मैं इसको जल्दी से बाई कर ली। स्पेशली योगा sokes है और इसको पहन करके आप अलग-अलग एक्टिविटी, अलग-अलग योगा टाइप्स ऑफ योगा कर सकते हैं और आपको अच्छा फील होगा। बहुत से लोग हैं ना जो सॉक्स के साथ योगा करना पसंद करते हैं, बहुत से लोग सॉक्स वगैरह भी नहीं पहनते हैं। तो जो खड़े-खड़े योगा होता है या फिर जिसमें आपका पैर का मूवमेंट ज़्यादा होता है, तो उसमें आप इस तरह से सॉक्स अगर पहनते हैं तो काफ़ी अच्छी होती है। तो आज मैं आपको यहाँ पे पहन कर दिखाती हूँ इसको पहनना आसान है या फिर मुश्किल है, इसको पहनने के बाद आपके पैर कैसे दिखते हैं। तो चलिए यहाँ पे पहनना शुरू करती हूँ। तो सबसे पहले इस पैर के उंगली में पहनना शुरू कर रही हूँ। तो मेरा जो पैर है, पांच उंगलियाँ मेरी लंबी लंबी है, तो जब मैं इसको आ, मतलब पहनी सॉक्स को, तो पांचों उंगली जहाँ थे वहाँ पे मुझे बहुत ध्यान से देखना था कि सारी उंगलियों में जो सॉक्स के फैब्रिक हैं वो अट जाना चाहिए। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हो, शुरू में जब मैं इसको देखी थी मुझे लगा अरे ये तो बहुत नज़दीक नज़दीक है, बहुत छोटा छोटा है, क्या मैं इसको पहन पाऊँगी, ये तो बहुत दिक्कत करेगी।
तो मैं बार बार ऐसे सोच सोच के ना बहुत परेशान थी, लेकिन जैसे जैसे मैं इसमें थोड़ी मेहनत करते गई ना तो ये मुझे बन गई। देखिए यहाँ उंगलियों के पास देखिए, शुरू शुरू में आपको लग रही थी क्या कि मैं इस सॉक्स को पहन पाऊँगी, लेकिन देखिए ना कितना ज़्यादा अच्छा लगने लगा। थोड़ा सा मेहनत करी पहनने का और मैं पहन पाई, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। लेकिन एक सॉक्स मुझे केवल डेढ़ सौ रुपये से ज़्यादा का ये मिला है, तो एक सॉक्स मुझे इतना महंगा पड़ गया। वैसे आपने एक और रिक्वेस्ट किया था कि जो मेरे यूट्यूब पे जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, मैं उनकी बात कर रही हूँ कि आपने बोला था ना कि मैम आप ये वाला सॉक्स मंगवाए हैं, ठीक है, पांच उंगलियों वाला, पांच अलग-अलग कलर वाला मंगवाए हैं, ठीक है, लेकिन इसमें आपको बिना डॉट्स वाला भी सॉक्स मिल जाएगा। तो ये चीज़ तो मैंने खोजने की कोशिश नहीं की है अभी तक, फ़िलहाल नहीं की है जब से आपका कमेंट आया था, क्योंकि ये वाली सॉक्स की वीडियो ऑलरेडी जा चुकी है जब मैं आपको बैक कैमरे से वीडियो शूट करके दी थी, लेकिन यहाँ पे फ्रंट कैमरे से आपको दे रही हूँ ताकि दूर से भी समझ में आए कि ये कैसा है, क्योंकि उस वक्त थोड़ा मैं अच्छे से मैं वीडियो नहीं बना पाई थी, जल्दी में थी। तो आज सोची चलो अच्छे से आपको डिटेल्स में वीडियो देती हूँ कि इसको पहनना थोड़ा सा मुश्किल है। और देखिए ना यहाँ पे जो सॉक्स है, उंगलियों की जो लंबाई है वो कितना कम स्पेस दिया गया है, तो बहुत मुश्किल से मुझे ऐसे उंगली कर कर के उसको फंसाना था, और फंसाने के बाद फिर मुझे ऐसा लग रहा था कि वो निकल ना जाए, तो बार बार मैं <laughs> यहाँ पे उंगलियों को चेक कर रही थी। बीच बीच में मुझे लग रहा था ना कि कहीं कोई उंगली छूट ना जाए या दो दो उंगली तो नहीं घुस जा रही है। ये जो उंगलियों के लिए दिया हुआ है ना, इसकी चौड़ाई काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी मुझे, चौड़ाई अच्छी है। आप अगर कोशिश करोगे ना तो दो दो उंगलियां एक ही होल में घुस जाएंगे, लेकिन मैं इसको अपना जगह पकड़ा रही थी कि चलो तुम अपने अपने जगह पे, अपने अपना जगह पे जाके घुसो। तो अंगूठा का कलर आप देख सकते हो ऑरेंज है, फिर अंगूठे के बगल का जो सेकंड वाला उंगली है उसका कलर येलो है, उसके बाद ग्रीन है और फिर ब्लू है और फिर लाइट येलो कलर है। तो इस तरह से मेरे जो सॉक्स हैं उसमें पांच तरह के कलर्स मिल जाएंगे और ये मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। और आप वहाँ एंकल के पास तो देखिए, एंकल के पास भी यानी कि पांच कलर मुझे मिले हैं, यानी कि आप देखिए पहले येलो, ग्रीन, ब्लू, ऑरेंज और लाइट येलो, ये कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है ना। अब आप लोग बोल रहे होंगे कि मैंने आखिर एंकलेट्स क्यों नहीं पहनी, तो मेरी एंकलेट्स ना टूट गई है, ख़राब हो गई है। अब वो कब कब फुर्सत मिलती है <laughs> मेरे हस्बैंड को कि वो मेरा एंकलेट्स पुराना हो गया, उसको बदलना है तो वो बदल दे और फिर मुझे नया लेना है।
तो अभी उनके पास टाइम नहीं है, तब तक मैं ऐसे ही काम चला रही हूँ। कभी याद आता है तो एंकलेट्स कोई सा भी पहन लेती हूँ जो घर में मैं यूज़ नहीं करती, मतलब कभी-कभी यूज़ करती हूँ आर्टिफिशियल। लेकिन सॉक्स की वीडियो है ना, सॉक्स की वीडियो में एंकलेट्स का क्या काम, ऐसे ही बहुत अच्छा लग रहा था मेरा पैर। और डॉट डॉट्स ये कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा था। आपको कैसा लगा? अगर आप मेरे चैनल पर नए नए पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की और भी वीडियोस को देखने के लिए। इसी तरह की कहने का मतलब होता है ना कि सॉक्स की वीडियो आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे मिलेगी, फीट वीडियो से जुड़ा हुआ आपको, फीट सब्जेक्ट से जुड़ा हुआ आपको वीडियो मिलेगा। अगर आपके पैर काफ़ी ज़्यादा फट रहे हैं तो फीट यानी अपने पैरों की केयर कैसे करें, इस पर्पस भी मेरी वीडियो आते रहती है, तो आप देख सकते हैं। तो मेरी वीडियो किसी के लिए भी है, लेडीज़ हो या फिर जेंट्स हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप मेरी वीडियो देख सकते हैं। और <laughs> वैसे बता दूं, मेरे जो चैनल है ना उस पर सबसे ज़्यादा जो संख्या है मेल और फीमेल की, तो सबसे ज़्यादा फीमेल फीमेल नहीं देखते हैं मेरी वीडियो, ज़्यादा मेल ज़्यादा देखते हैं। और दूसरा बात, मेरे चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब किया है वो लोग बहुत कम वीडियो देखते हैं, जिन्होंने नहीं किया है ना सब्सक्राइब वो ज़्यादा देखते हैं। यानी कि जो मेरी वीडियो ज़्यादातर वॉचिंग में जाती है उन्होंने मेरे चैनल को ही नहीं सब्सक्राइब किया हुआ है। आप लोग अगर सब्सक्राइब कर दोगे ना तो मेरे चैनल पे संख्या जो अभी कम पड़ रही है ना वो थोड़ी बढ़ जाएगी। तो प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको जो जो वीडियो पसंद आती है आप वही देखिए। मेरा क्या है ना, चैनल फीट वीडियो से जुड़ा हुआ है, नोज़ ज्वेलरी की आती है, ब्यूटी पार्लर से रिलेटेड आती है, तो आप थंबनेल देख लो। अगर आपको लगता है कि आपके लिए वीडियो है तो आप देखो, नहीं लगता है आप मत देखो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आप लोगों को बिल्कुल भी बोर नहीं करूँगी कि आप बोर हो जा रहे हो। देखिए ये बहुत ही यूज़फुल वीडियो है कि अगर आप अपने घर पे ही योगा करते हो, जैसे आप बहुत से लोग क्या है ना यूट्यूब से देख देख कर योगा करते हैं और अपना फिटनेस जो है वो बरकरार रखते हैं, घर पे ही, कहीं जाते नहीं है, क्योंकि योगा में जाने के लिए समय भी चाहिए एकदम टाइम से निकालना। साथ ही क्या होता है कि वहाँ जाने के बाद आपको फ़ी भी देना है। लेकिन ये जो घर की बात होती है ना, बहुत से लोग पैसे बचाते हैं और घर पे ही ज़्यादा से ज़्यादा घर पे ही योगा करेंगे, घर पे एक्सरसाइज करेंगे और उसके बाद घर पे ही अपने आप को मेंटेन करते हैं। तो अगर आप घर पे योगा या फिर जिम वाले कोई भी एक्सरसाइज करते हो तो ये sokes आप यूज़ कर सकते हो, meesho पे आपको मिल जाएगा और ज़्यादा प्राइस की भी नहीं है। मैं इसका लिंक या फिर कोड जो भी मिलेगा मुझे, मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आप लोगों को अगर लेना हो तो ले सकते हैं। इसकी क्वालिटी की बात करूँ, देखिए देखने में तो ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है, लग रहा है ना, बहुत ही सुंदर लग रहा है। कलर जो है इसका इसका कलर का नाम मतलब आप इसको लेवेंडर कलर बोल सकते हैं, काफ़ी अच्छा है, यानी लाइट पर्पल कलर, इसको लेवेंडर कलर बोलते हैं, बहुत ही अच्छा है। एंकल के पास आपको पाँच कलर के मतलब लाइंस मिल जाएंगे। साथ ही इसकी जो उंगलियों की बात करूँ तो उंगलियां भी पांच कलर्स की मिल जाएंगी, पूरा सोल पैर के तलवे में डॉट डॉट्स मिल जाएंगे। तो ये सारी जानकारी है। साथ ही इसका जो फैब्रिक है सॉक्स का बहुत ही अच्छा है, एकदम कॉटन वाला जो फैब्रिक होता है ना, कॉटन सॉक्स, वही कॉटन सॉक्स है, बहुत अच्छा है। देखिए इसको यूज़ मैंने तो नहीं किया है घर में, लेकिन जब मैं पहन रही थी ना, मतलब ये इतना अच्छा मेरे पैरों को पकड़ ले रहा था, इतना अच्छा से, मतलब जैसे आप किसी को गले लगाते हो तो कितना अच्छा सुकून मिलता है, वैसे ही जब इस सॉक्स को पहनी थी ना, मुझे बहुत ज़्यादा सुकून मिल रहा था, मतलब अच्छा फीलिंग आ रहा था, मुझे अच्छी फीलिंग आ रही थी, अच्छी वाइब्स आ रही थी इसको पहनने के बाद। तो इसको अच्छा ही बोलूँगी, ख़राब नहीं बोलूँगी। देखिए कुछ सॉक्स क्या होते हैं, जब आप उसको धुलते हो, जब आप धुलते हो तो उसमें रेशा, दाना वगैरह निकल जाते हैं। ये नॉर्मली सी बात है, अगर आप कॉटन सॉक्स लेते हो तब तो आप उसको पहन रहे हो, चल रहे हो, गंदे हो रहे हैं, आप उसको धुल रहे हो तो उसका कलर भी फेड होता है, यानी कलर भी थोड़ा सा उड़ जाता है, उदास कलर हो जाता है और अच्छा भी नहीं लगता है। तो ये तो बाद की बात होगी कि अगर मैं इसको यूज़ करूँगी, धुलूँगी, फिर यूज़ करूँगी तो क्या रह जाएगा। लेकिन मैं सोची हूँ ना कि इसको स्पेशली अभी तो मैं योगा या फिर जिम का कोई भी काम नहीं करती हूँ, कोई भी एक्सरसाइज नहीं करती हूँ, लेकिन जब करूँगी तो ये ज़रूर पहनूँगी। अभी मैंने कुछ भी शुरू नहीं किया है, अभी मेरी लाइफ बहुत ज़्यादा बिज़ी चल रही है, तो जब थोड़ा सा लाइफ में ब्रेक मिलेगा तब शायद एक्सरसाइज कर लूँगी, क्योंकि अभी तो बहुत व्यस्त हूँ छोटे-छोटे बच्चों को स्कूल भेजने में। तो ये सॉक्स तो स्पेशली मेरे पास रहेगी वीडियो के पर्पस ही। चलिए, आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है आप लोगों को thank you, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने चैनल को सब्सक्राइब किया। और आपका अगर कोई सुझाव हो मेरे चैनल को ग्रो करने के लिए तो आप लोग प्लीज़ बताइएगा। और जो भी वीडियो अगर मुझे बनाना होगा आप लोगों का सुझाव के नज़र से, तो वो ये भी ध्यान में रखना पड़ेगा मुझे कि हाँ वो यूट्यूब के गाइडलाइन के ख़िलाफ़ ना हो। तो बहुत सारी ऐसी वीडियो है जो यूट्यूब को पसंद नहीं आती है, तो बहुत सोच समझ के वीडियो बनाना पड़ता है, तो ये सारी चीज़ें मुझे ध्यान देनी पड़ेगी। तो चलिए, ये वाली स्लीपर की वीडियो आपको जल्द ही मिलेगी, ये मैंने न्यू न्यू ख़रीदी है। और तब तक के लिए बाय बाय।